Delight IAS पर आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ डिस्कस करने जा रहे हैं। आप लोगों को पता होगा कि hamas जो है एक आतंकी संगठन है, ठीक है, फिलिस्तीन की जो स्वतंत्रता के लिए लगातार संघर्ष कर रहा है, उसने इजराइल पर बहुत ही गंभीर हमला किया है, ठीक है। उसके बाद इजराइल ने युद्ध की घोषणा कर दी है और कहीं ना कहीं पर इजराइल ने ये बोल दिया है कि अब वो इस युद्ध को अंजाम तक पहुंचाने से पहले नहीं रुकेगा, ठीक है। तो दशकों से जो संघर्ष चल रहा है hamas और इजराइल के बीच में, इसका अब देखने का, देखने वाली बात ये होगी क्या इसका अंत होगा, ठीक है। बट सिचुएशन जो है बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल हो चुकी है। तो हम लोग ये इस वीडियो के माध्यम से पूरा इतिहास देख लेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो के देखने के बाद जो इजराइल और फिलिस्तीन को लेकर एक जो बहुत ही कठिन टॉपिक जो हमेशा रहता है, क्लैरिटी आप लोगों के मन में नहीं रहती है, बहुत आसान तरीके से आप लोगों के पास हो जाएगा और पीडीएफ के फॉर्म में आप लोगों के पास नोट्स भी अवेलेबल हो जाएंगे। प्रीलिम्स और मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ भी चीज़ें इससे बाहर नहीं रहेंगी, ठीक है। जल्दी से चीज़ें देखते हैं भाई क्या है। देखो सबसे पहले आप लोग देखिए सात अक्टूबर दो हज़ार तेईस को अचानक से hamas ने जो है इजराइल पर हमला कर दिया। लगभग पाँच हज़ार जो हैं जो है रॉकेट दागे किस पर, इजराइल पर, ठीक है। इसमें अगर आप लोग देखेंगे तो फिर इजराइल ने भी गाज़ा पट्टी, हम लोग देखेंगे कहाँ पर है ये, उस पर भीषण हमला किया, घेराबंदी कर दी, ठीक है। और फ़िलिस्तीन का जो ये आतंकवादी समूह है hamas, इसने बहुत ही प्लानिंग से ये सब चीज़ें की हैं, है ना। और इतना बड़ा टारगेट जो है वो ऐसे ही नहीं किया जाता है, इतना बड़ा हमला विदाउट प्लानिंग पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अगर आप लोग देखेंगे तो hamas को इजराइल वगैरह, यूएसए, यूरोपीय संघ, ब्रिटेन वगैरह ये बोलते हैं कि एक आतंकी संगठन है। वहीं hamas को समर्थन जो है वो ईरान का प्राप्त है, ठीक है। कुछ बेसिक चीज़ें हैं, पहले उसको समझते हैं, फिर उसके बाद में इन चीज़ों पे आते हैं। जैसे ही ये अटैक हुआ, इजराइल ने hamas को कहा कि अब आपको जब तक हम ख़त्म नहीं करेंगे तब तक हम नहीं रुकेंगे। और वहीं hamas जो है उसने कसम खा रखी है कि वो इजराइल का नामो निशान मिटा देगा, ठीक है। तो आप सोच सकते हैं कि इस तरह की बयानबाजी से एक अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि किस तरह का जो संकट जो है मध्य एशिया में क्रिएट हो चुका है। और अगर संकट जो है मध्य एशिया में क्रिएट होता है ना, तो सबसे ज़्यादा चिंता जो क्रिएट हो जाती है वो भारत को हो जाती है, है ना। हम लोग देखेंगे अभी भारत पर क्या असर पड़ सकता है, बट सबसे पहले हम लोग ये देखते हैं कि इजराइल है कहाँ पे। अगर आप लोग देखेंगे, देखिए ये है मेडिटेरियन सी, आप लोग जानते होंगे इसके बारे में, ठीक है। यहाँ पे है वेस्ट बैंक, यहाँ पे है गाजा पट्टी, जहाँ पर आप लोगों को मैंने बताया कि hamas जो संगठन है, आतंकी संगठन, वो यहीं पे वर्क करता है। ये मिस्र है, ये पूरा इजराइल का दौर है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। ये यहाँ पे सीरिया है, ये यहाँ पे जॉर्डन है। अगर आप लोग यूपीएससी में देखेंगे, है ना, बहुत सा बार सवाल जो है यूपीएससी प्रीलिम्स में पूछा गया है, जिसमें एक ऑप्शन अगर आप याद रखें कि जॉर्डन टच नहीं करता है किसको, भूमध्य सागर को। यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे तो जॉर्डन आपको भूमध्य सागर से टच करता हुआ नहीं दिख रहा है, यहाँ पर भी देख सकते हैं आप इस मैप में भी। अगर आप ये फैक्ट याद रखते हैं ना, तो उस सवाल को बहुत ईजिली तरीके से आप लोग कर सकते हैं। रिपीटेड सवाल जो है बार बार यूपीएससी ने प्री में पूछा है। अब यहाँ पे जल्दी से देख लीजिए, ये गोलन हाइट्स है, ठीक है, सीरिया का ऐसा क्षेत्र जो इजराइल ने कब्जा कर लिया था, बाद में सीरिया को सौंप दिया था। उसके बाद अगर आप देखेंगे ये वेस्ट बैंक है, ठीक है, यहाँ पर ये जो जेरूसलेम है इसको भी देखेंगे क्यों इसको लेकर भी संघर्ष रहता है, है ना। जेरूसलेम यहाँ पर है, ये वेस्ट बैंक है, ये यहाँ पर गाजा पट्टी है जहाँ पर hamas वर्क करता है, है ना। ये यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे तो ये डेड सी है और यहाँ पर देखेंगे तो सी ऑफ गैलीली है। तो ये कुछ कुछ चीज़ें हैं जो मैपिंग पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोगों को बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए। अब ये इतिहास क्या है, क्या प्रॉब्लम क्या है, जल्दी से मैंने एक्चुअली क्या है नोट्स के फॉर्म में भी आपको कंटेंट दे दिया है कि आपको अलग से कुछ करने की जरूरत ना पड़े, है ना। हम लोग इसको जल्दी से समझ भी लेते हैं। सबसे पहले देखिए आप लोग, ये जो संघर्ष शुरू हुआ ना, ये प्रथम विश्व युद्ध से ही इसकी शुरुआत हुई, है ना। आप लोगों को पता होगा कि ऑटोमन साम्राज्य जो था वो हार गया था प्रथम विश्व युद्ध में। तो फिर ब्रिटेन ने क्या किया था, फिलिस्तीन का जो क्षेत्र था उस पर कब्जा कर लिया, है ना। फिलिस्तीन में अगर आप देखेंगे तो आपको पता है कि वहां पर अरब जो मुस्लिम हैं वो ज़्यादा हैं, यहूदी जो हैं वहां पर मिनॉरिटी में, है ना। अरब बहुसंख्यक मिनॉरिटी ज़्यादा दिखेगी आपको। अंतर्राष्ट्रीय समुदाय ने ब्रिटेन को कहा कि आप जो हैं यहूदी मदरलैंड भी बनाओ, अगर आपने फिलिस्तीन पर कब्जा कर लिया है ना तो यहूदियों के लिए भी एक ऐसा क्षेत्र बना दो जहां पर वो लोग रह सकें, है ना। फिर उसके बाद में ब्रिटेन ने घोषणा की, ये बालफोर घोषणा प्रीलिम्स के लिए याद रखिएगा भाई, पूछ सकता है इस बार सवाल, ठीक है। इस घोषणा के माध्यम से ब्रिटेन ने घोषणा की कि यहूदियों के लिए भी एक अलग राज्य बनाया जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर आप लोग देखेंगे और कहा गया कि ऐसा कुछ भी नहीं किया जाएगा जिससे जो गैर यहूदी समुदाय, मतलब जो ये अरब वाले बहुसंख्यक है, इनके किसको किसी भी तरीके से इनके अधिकारों का हनन हो। तो हम लोग अगर बनाएंगे भी यहूदियों को के लिए अलग राज्य तो किसी तरीके से इनको दिक्कत नहीं होगी। ये ब्रिटेन ने को, कोशिश किया। उसके बाद क्या हुआ, जैसे ही ये बात कही ब्रिटेन ने 1922 से लेकर उन्नीस के बीच में अगर आप देखेंगे तो यहूदी जो है यूरोप की तरफ से लगातार जो है उस क्षेत्र में आने लगे। क्यों? क्योंकि ब्रिटेन ने कह दिया था ना कि यहूदियों के लिए एक अलग राज्य बनाएंगे, तो बहुत सारे यहूदी, और आप लोगों को पता होगा किस तरह से सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान जो है यहूदियों का उत्पीड़न, हिटलर वाली कहानी आप लोगों को पता होगी, बहुत सारे अत्याचार उन पर हुए थे। तो उनको लगा कि अब जो है हमारे लिए एक अलग लैंड बन रहा है तो हमें वहां पर चले जाना चाहिए, ठीक है। जैसे जैसे जो है यहूदी आते गए तो फिलिस्तीनी जो है वहां पर विस्थापित होते गए और यहां से दोनों के बीच में हिंसा और संघर्ष की शुरुआत होती है, ठीक है। उन्नीस में आपको पता है यूएन जो है उसने कहा कि ठीक है भाई दो अलग अलग राष्ट्र, ये सवाल यूपीएससी प्री में पूछा गया था, टू स्टेट थ्योरी, ठीक है, ये आप लोग चेक कर सकते हैं, अभी हाल ही में प्रीलिम्स में दो हज़ार शायद उन्नीस का सवाल है। टू स्टेट थ्योरी जो है किसके लिए प्रचलित है, अरब और इजराइल, ये जो इजराइल और फिलिस्तीन का जो संघर्ष है इसके लिए ये सिद्धांत दिया जाता है, है ना। प्रीलिम्स प्रीलिम्स में ये सवाल ऑलरेडी यूपीएससी पूछ चुका है। यहूदी, अच्छा किसके लिए, देखो यहूदियों के लिए इजराइल, ठीक है, ये टू स्टेट में क्या आएगा, यहूदियों के लिए इजराइल और फिलिस्तीनियों के लिए जो गैर वहां पर अगर आप देखेंगे यहूदी हैं उनके लिए फिलिस्तीन, ठीक है, इसको जो है टू स्टेट थ्योरी बोला जाता है। ये घोषणा कर दी और कहीं ना कहीं पर जो अरब वाले देश थे उन्होंने इस चीज़ को इनकार कर दिया, उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया। जैसे ही ब्रिटेन बना, है ना, जो आप लोग ये जो है इजराइल बना, ब्रिटेन तो देखिए उन्नीस में आकर इस चीज़ से पीछे हट गया था वो ज़्यादा, क्योंकि आपको पता है सेकेंड वर्ल्ड वॉर के पास बाद जो है ब्रिटेन बहुत बड़ी पावर नहीं रहा था, है ना। तो उसने, और वो नाकाम भी रहा, संघर्ष को ख़त्म भी नहीं कर पाया। तो उसके बाद इजराइल बन गया, ठीक है। यहूदियों ने कहा कि हमने इजराइल को इस्टेब्लिश कर लिया है, और जैसे ही इजराइल बना तैसे ही अरब जो राष्ट्र थे, है ना, उन लोगों ने यहूदियों पर अटैक कर दिया, मतलब इजराइल पर अटैक कर दिया। बहुत बड़ा युद्ध हुआ और कहीं ना कहीं पर इजराइल ने जो है बड़े स्तर पर अरब देशों को नुकसान पहुंचाया, ठीक है। अगले साल युद्ध शांत हुआ और बहुत सारा जो आवंटित क्षेत्र था उस पर कहीं ना कहीं पर इजराइल का कब्जा हो गया। तो पहला युद्ध जो है अगर आप लोग देखेंगे तो इजराइल बहुत अच्छे तरीके से जीत गया। अब ये यरूशलेम जो है, जिसको जेरूशलेम भी बोलते हैं, ये न्यूज़ में क्यों रहता है और इसका यहाँ से क्या लेना देना है? सबसे पहले तो आप लोग देखेंगे ये बहुत ही पवित्र जगह है तीनों समुदायों के लिए। ईसाई भी इसको बहुत ही महत्वपूर्ण मानते हैं, यहूदी भी मानते हैं, मुस्लिम भी मानते हैं। अगर आप लोग देखेंगे यहाँ पे देखो, गाजा पट्टी तो आप लोग समझ ही गए, मैंने आप लोगों को बता दिया है, वहां पर हमास वर्क करता है। वेस्ट बैंक जो है इजराइल के पूर्व में स्थित है, है ना, जहां लगभग 30 लाख फिलिस्तीनी रहते हैं। इनमें से ज़्यादातर जो हैं मुस्लिम अरब हैं। वही वेस्ट बैंक में कई यहूदी पवित्र स्थल हैं जिसमें यरूशलेम भी है, ठीक है। और ये केंद्र में है, सब लोग चाहते हैं कि ये उनके कंट्रोल में रहे, ठीक है। अगर आप लोग यहाँ पे देखेंगे, इजरायली यहूदी और फिलिस्तीनी अरब दोनों की पहचान संस्कृति जो है यरूशलेम से जुड़ी हुई है, और दोनों कहते हैं कि ये देखो हमारा दावा है इस पे, है ना। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखिएगा, अल अक्सा मस्जिद जो है ये जेरूशलेम में है, ठीक है, यरूशलेम में है। तो यहाँ पर लेकर भी एक टकराव होता रहता है, और इस पवित्र स्थल को जो है दोनों के लिए बहुत अहम है, इसको टेम्पल माउंट भी कहते हैं। कौन? यहूदी। तो ये जो चीज़ें हैं कहीं ना कहीं पर अगर आप लोग देखेंगे तो यरूशलेम जो है ये सबसे पहले तो पता होना चाहिए इसकी लोकेशन क्या है, मैंने अभी आप लोगों को दिखाई थी, वेस्ट बैंक में स्थित है। दूसरा, इसको लेकर टकराव ये है कि सब लोग चाहते हैं कि वो उनके, यहूदी जो है वो चाहते हैं कि उनके कंट्रोल में रहे, और जो अगर आप लोग देखेंगे जो अरब मुस्लिम हैं वो चाहते हैं कि वो यह उनके कंट्रोल में रहे, ठीक है। अब ये हमास की क्या कहानी है जिसने इजराइल पर अटैक किया है, जल्दी से यहाँ पे देखेंगे। उन्नीस सौ सतासी में अगर आप लोग देखेंगे फिलिस्तीन के लोगों ने सोचा कि एक आतंकी संगठन बनाते हैं, ऐसे तो इजराइल हमें आज़ादी नहीं देगा, ठीक है। इसका नाम जो है कहीं ना कहीं पर हमास रखा गया, और इसने कहा कि वो जिहाद चलाएगा जब तक स्वतंत्र फिलिस्तीन की स्थापना नहीं हो जाती है, है ना। और वो आतंकवाद के माध्यम से इजराइल को कमजोर करना चाहता है। यह एक सुन्नी मुस्लिम संगठन है। सवाल पूछ सकता है यूपीएससी, शिया है या सुन्नी? सुन्नी है, ठीक है। और इसको सपोर्ट किसका है? ईरान और सीरिया द्वारा, ठीक है। ईरान जो है अगर आप लोग देखेंगे, अभी मैं आप लोगों को आगे एनालिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी चीज़ें बताने वाला हूं। पहले आप लोग जो हैं चीज़ें जो हैं इतिहास के तौर पर देख लीजिए। ईरान सपोर्ट करता है किसको? हमास को, है ना। और गाजा पट्टी नामक स्थल पर हमास ने अपना जो है कंट्रोल कर रखा है, भूमध्य सागर के तट पर स्थित है, मैं ऑलरेडी आपको दिखा चुका हूं, ठीक है। ये जो हमास कहता है ना कि ये जो टू स्टेट सॉल्यूशन है थ्योरी जो है, इसको मैं एक्सेप्ट नहीं करता हूं, मुझे पूरे क्षेत्र पर किसका कब्जा चाहिए? फिलिस्तीन का, ठीक है। तो पूरा फिलिस्तीन क्षेत्र स्थापित करना चाहता है, इसी के लिए इसने इजराइल के विरुद्ध युद्ध छेड़ रखा है।
अभी इसने अटैक क्यों किया है? देखो भाई, एक सबसे बड़ी चीज़ क्या है, अगर आप लोगों ने पिछले एक दो साल में नोट की होगी, देखिए अमेरिका जो यूएसए है ये चाह रहा है कि इजराइल के साथ ना अरब देशों के संबंध नॉर्मल हो जाएं। अगर आप लोगों को अब्राहम अकॉर्ड के बारे में पता हो, है ना, अब्राहम जो है अकॉर्ड हुआ था यूएई के साथ जो है इजराइल ने अपने रिलेशन नॉर्मल किए थे, है ना। सऊदी अरब के साथ भी वार्ता चल रही है कि इजराइल जो है अपने संबंध नॉर्मल कर ले। तो ये चीज़ hamas को अच्छी नहीं लग रही है। hamas चाहता है कि जो अरब देश हैं इसके विरुद्ध ही बने रहें। तो इस शांति प्रक्रिया में कहीं ना कहीं पर एक बाधा उत्पन्न करने के लिए hamas ने अटैक किया। पहला कारण तो ये। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जो ईरान है ना, ईरान ये सपोर्ट कर रहा है बहुत ज़्यादा hamas को। ईरान का आपको पता है कि अरब देशों के साथ बनती नहीं है, ईरान हमेशा इजराइल के भी अगेंस्ट रहा है, तो ईरान का सऊदी अरब के साथ भी संघर्ष है। तो वो इस शांति प्रक्रिया में ईरान जो चाहता है, देखो इससे, इस युद्ध से ना सबसे ज़्यादा फायदा ईरान को ही होगा, क्योंकि डायरेक्ट तो वो युद्ध में इन्वॉल्व नहीं है। बट अगर आप देखेंगे इजराइल अगर ख़त्म करता है hamas को कहीं ना कहीं पर, और इजराइल और सऊदी अरब यूएई के बीच में रिश्ते खराब होते हैं, तो इसके चलते ईरान जो है अपने उद्देश्य में सफल हो जाएगा। इसलिए ईरान अगर आप देखेंगे, यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे जो ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट है उसने कहा है कि कई बैठकें ईरान में हुई, उसके बाद जाकर hamas ने इजराइल पर हमला किया है। ठीक है, ईरान हालांकि इस चीज़ को नकार रहा है, बट सीधे तौर पर आप देख सकते हो कि इसमें ईरान का ही सपोर्ट है। ठीक है, अब देखो भाई दो चीज़ें इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन कौन सी चीज़ें ध्यान से समझिएगा। मैंने आप लोगों को कहा कि शांति प्रक्रिया जो है चल रही है, है ना, किसके किसके बीच में, अरब देशों के बीच में और इजराइल के बीच में। तो ये जो युद्ध है ये उस शांति प्रक्रिया में को कहीं ना कहीं पर ख़राब कर सकता है, ये एक बाधा उत्पन्न कर सकता है जो दशकों से बड़ी मुश्किल और बहुत ज़्यादा एफर्ट करने के बाद अमेरिका ने शांति स्थापित करने की कोशिश की है, तो अमेरिका के उस तरह के जो उद्देश्य हैं वो ख़राब हो सकते हैं, पहली चीज़। दूसरा, अगर आप देखेंगे जैसे अब इजराइल तो अटैक करेगा ही, कर भी रहा है, ठीक है, इजराइल जो अटैक कर रहा है गाजा पट्टी पर, उसके चलते यरूशलेम और जो वेस्ट बैंक है वहां पर जो है फिलिस्तीनी जो रहते हैं वो लोग संघर्ष क्रिएट कर सकते हैं। तो एक बहुत बड़े स्तर पर जो संघर्ष छोटे स्तर पर शुरू हुआ है वो बहुत ही व्यापक परिणाम ले सकता है, है ना। और कई जो है भविष्यवाणी भी की जा रही है कि कहीं ना कहीं पर यह युद्ध जो है अब ये छोटा मोटा युद्ध नहीं है, इसका परिणाम जो है बहुत ही ज़्यादा घातक तौर पर देखने को मिलेगा। ठीक है, दुनिया का क्या मानना है आपको पता है कि देखिए सबसे पहले तो ईरान और यमन जो है, यमन ने आपको पता है, आपको हमेशा से आप लोग जानते हैं कि hamas जो है ईरान में, यमन का भी सपोर्ट उसमें रहता है। तो इन लोगों ने तो कहा है कि भाई इजराइल ने, hamas ने जो भी किया है बहुत अच्छा किया है। वहीं भारत है, अमेरिका है, ब्रिटेन, फ्रांस, इटली, जापान, ये जो देश कह रहे हैं कि इजराइल जो है उस पर जो है उसके समर्थन में है ये लोग और hamas के अगेंस्ट हैं। भारत का क्या कहना है, भारतीय प्रधानमंत्री ने एक ट्वीट भी किया था, उन्होंने कहा था कि देखो जो इजराइल पर हमला हुआ है ना वो आतंकी हमला है, ठीक है, इसलिए जो है हम इजराइल के पक्ष में खड़े हैं। तो भारत जो है कभी भी ऐसा संघर्ष होता है, वैसे तो भारत जो है टू स्टेट जो आपकी थ्योरी है उसका सपोर्ट करता है भारत, लेकिन ऐसी कंडीशन में जो क्रिटिकल कंडीशन है आपको पता है हमें इजराइल का सपोर्ट चाहिए, तो हम लोग वहां पर इजराइल के पक्ष में खड़े हुए दिखते हैं। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र ने, सऊदी अरब ने, ब्राजील ने, चीन ने शांति की अपील की है, लेकिन कहीं ना कहीं पर टकराव जो है कम होता नहीं दिख रहा है।
सबसे पहले मैं दो मिनट में आपको यह भी बता दूं कि इस युद्ध के परिणाम भारत पर क्यों होंगे, ध्यान से समझिएगा। आपको पता है कि भारत जो है तेल के लिए इन देशों पर निर्भर करता है। किन देशों पर? सऊदी अरब, ईरान, इजराइल, है ना। तो इन देशों के साथ जो तेल का युद्ध है, इवन इजराइल के साथ अगर हम लोग देखेंगे तो बहुत सारे हमारे जो रक्षा समझौते हैं वो हो रखे हैं, ठीक है, रक्षा समझौते हो चुके हैं। दूसरा, इजराइल के साथ लगभग लगभग 10 बिलियन डॉलर का व्यापार करता है भारत। तो ऐसी कंडीशन में इजराइल के साथ भी चीज़ें खराब होंगी तो हमारा ट्रेड भी प्रभावित होगा। और यहाँ पर अगर इस क्षेत्र में अस्थिरता आती है, है ना, वह पश्चिम एशिया में अगर अस्थिरता आती है, इससे कहीं ना कहीं पर भारत में तेल का आयात प्रभावित, निर्यात प्रभावित होगा, आयात प्रभावित होगा। और आयात के चलते आपको पता है भारत में अगर तेल महंगा होता है, भारत में अगर तेल महंगा होता है तो क्या होगा, अन्य चीज़ें अपने आप जो महंगाई है वो बड़े स्तर पर बढ़ सकती है। तो दूसरा आप यहाँ पे देखिए, ऑलरेडी जो है विश्व जो है रूस और यूक्रेन की युद्ध की विभीषिका को झेल रहा है। ऐसी कंडीशन में अगर एक और युद्ध जो है मध्य एशिया में खड़ा होता है, इसके परिणाम जो हैं ना केवल विश्व को बल्कि भारत को भी झेलने पड़ सकते हैं। तो ये कुछ कुछ चीज़ें हैं, बहुत अच्छे से मैंने एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, मुझे लगता है आप लोगों को बहुत हेल्प हुई होगी। अगर आप लोग पीडीएफ ज्वाइन डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं Delight IAS का, उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, है ना। आप लोग ज्वाइन करें और सपोर्ट करें, शेयर करें चीज़ों को। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें, अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे तरीके से करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।